दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel modest maths में। मैं हूं विनीत पोदार और आज मैं आप लोगों को करा रहा हूं क्लास फ्रॉम होम का पार्ट नंबर 80, जिसमें हम लोग देख रहे हैं Ratio and Proportion का पार्ट नंबर 4। इसमें आज बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग देखने वाले हैं फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। देखिए आज के सभी प्रश्न जो है किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और वहीं से हम लोगों ने सभी प्रश्न को लिया है। देखिए पहला क्वेश्चन जो है ए प्लस बी बटा बी बराबर बी प्लस सी बटा ए बराबर सी प्लस ए बटा सी हो तो प्रत्येक अनुपात का मान क्या होगा। ठीक है, प्रत्येक का मतलब क्या है कि तीनों में से किसी का बताना है, तो तीनों में इसलिए किसी का क्योंकि तीनों तो आपस में बराबर है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो इसके लिए देखिए एक तगड़ा short trick है आपके पास, क्या है तो अंश का योग, ठीक है, और बटे में हर का योग। अंश मतलब ऊपर वाले सभी नंबर और हर मतलब जो नीचे में जो भी दिया है हम लोग के पास। तो देखिए ऊपर वाला जब जोड़ेंगे तो ए प्लस बी जब दो दो बार देखिए सब कुछ, ए दो बार है, एक यहाँ और एक यहाँ, बी यहाँ यहाँ, सी यहाँ यहाँ, ठीक है। तो जब जोड़ेंगे हम लोग ना तो हम लोग के पास two A plus two B plus two C मिलेगा, जबकि नीचे में A plus B plus C मिलेगा, ठीक है। ऊपर में से कॉमन कर सकते हैं दो को हम लोग, तो क्या बचेगा A plus B plus C और बटे में तो जो पहले से था इसमें तो कोई चेंजिंग होगा नहीं, ये और ये कट जाएगा, तो क्या बचेगा फाइनली दो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों दो, ऑप्शन नंबर सी। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन और ये ट्रिक आप लोग को अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, समझ में आया होगा दोस्तों। चलिए ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, ये प्रैक्टिस क्वेश्चन है आपका, जल्दी से इसे करें और इसका सही आंसर जो भी है आपका उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें दोस्तों। हाँ चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं हम लोग अब। ए प्लस बी अनुपात ए माइनस बी बराबर चार अनुपात एक हो तो A square minus B square अनुपात A square plus B square का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, देखिए जब अनुपात होता है तो उसे हम लोग कैसे लिख सकते हैं, बटा में भी लिख सकते हैं ना। तो ए प्लस बी बटे में लिखते हैं ए माइनस बी बराबर में चार बटा एक, ठीक है। इंटू करेंगे क्रॉस में जब, तो ये ऐसा और ऐसा इंटू होगा, ऊपर वाला तो कोई चेंजिंग नहीं होगा ए प्लस बी, लेकिन नीचे वाला जो है इधर वाला ये हो जाएगा four A four A minus four B. अब एक साइड जब करते हैं तो देखिए इस ए को इधर ले जाएंगे और इस बी को इधर लाते हैं, तो हम लोग के पास कुछ ऐसा मिलेगा थ्री ए बराबर फाइव बी, ठीक है। अब इसका अनुपात लिख लेते हैं हम लोग, ए अनुपात बी। तो पहले हम लोगों ने देखा है जैसे कि अगर ए का लिखना है तो क्या करते हैं, ए को छोड़ के बी का लिख देते हैं नंबर, मतलब पाँच, और बी का चाहिए तो बी को छोड़ के ए का लिख देते हैं, मतलब कि तीन। तो ए बी का वैल्यू मिल गया। अब पुट कर देना है इसको इसमें और इसमें, है ना, ये दोनों में पुट कर देना हम लोगों को। तो पुट कैसे करेंगे, देखिए ए का स्क्वायर करना है मतलब कितना, पाँच का स्क्वायर माइनस तीन का square, A square minus B square अनुपात A square plus B square, तीन का स्क्वायर। क्या मिलेगा देखिए, पच्चीस माइनस नौ हो जाएगा सोलह और पच्चीस प्लस नौ हो जाएगा चौंतीस। काट देंगे तो कटेगा आठ बार में और ये कटेगा आपका सत्रह बार में। तो Ratio क्या आएगा हम लोगों के पास, आठ अनुपात सत्रह। अब ये कट नहीं सकता है किसी से, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं आगे, देखिए ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन है, जल्दी से प्रैक्टिस करें और सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग नए व्यूअर हैं इस चैनल में, पहली बार आए हैं, तो इस वीडियो को पूरे अंत तक पहले देख लें, आपको समझ में आता है तो ही आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, ठीक है। देखिए दिया है ए अनुपात बी बराबर बी अनुपात सी हो तो ए का पावर फोर अनुपात बी का power four equal to what. देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। करना क्या है हम लोग को, अब देखिए बराबर जो होता है वो साइन किस चीज़ का होता है, याद होगा अगर आप लोगों ने पहले का वीडियो देखा है तो। और मैं आप लोग से रिक्वेस्ट भी करता हूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक पुराना वीडियो नहीं देखा है, मतलब कि इससे पहले का तीन वीडियो, तो वो तीन वीडियो को आप देख लीजिए, इसका लिंक जो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। देखिए ऐसा होता है तो इंटू होता है अंदर अंदर वाला और बाहर बाहर वाला, तो इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं ना, बी स्क्वायर बराबर ए सी। हम लोग का पावर कितना चाहिए, फोर, तो स्क्वायर तो है लेकिन पावर अगर फोर करना है तो क्या करना होगा, एक बार और स्क्वायर कर देंगे तो पावर फोर हो जाएगा, तो इधर भी तो स्क्वायर करना होगा ना दोस्तों। ऐसा क्या मिलेगा फाइनली हम लोग के पास, देखिए बी का पावर फोर बराबर ए स्क्वायर सी स्क्वायर। अब निकालना क्या था हम लोगों को, ए का पावर फोर है ना और अनुपात बी का पावर फोर, तो हम लोग के पास बी का पावर फोर का देखिए वैल्यू मिला हुआ है, क्लियर। अब ए का पावर फोर को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि ए का पावर टू और इंटू ए का पावर टू और अनुपात इसके जगह क्या बैठाएंगे, ए का पावर टू इंटू सी का पावर टू। ये देखिए ये और ये कैंसिल हो जाएगा, बचेगा ए स्क्वायर अनुपात सी स्क्वायर। तो ये देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए, इसका क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो था ये भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आया होगा। देखिए आज सभी क्वेश्चन एक से बढ़कर एक है फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कहीं ना कहीं, तो सभी क्वेश्चन को आप देखें, ये आपके लिए क्वेश्चन है।
देखिए ये अगला क्वेश्चन और भी अच्छा है, A square plus four B square, ठीक है, दिया हुआ हम लोगों के पास A square plus four B square, बराबर में जो है इसको उठा के इधर ले आते हैं हम लोग, तो हो जाएगा माइनस फोर ए बी, बराबर में कुछ नहीं तो जीरो, ठीक है। अब इसको हम लोग कैसे तोड़ सकते हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा, इसको ऐसा लिख सकते हैं ना, ए का whole square plus two B का होल स्क्वायर और minus two into A into two B. तो देखिए फॉर्मूला बनता है A square plus B square minus two A और बी के जगह ये है, ठीक है। तो क्या लिख सकते हैं, बराबर में मेरे पास जीरो है, ध्यान दीजिएगा क्या लिखेंगे, ए के जगह तो ए है और बी के जगह क्या मिला है टू बी का होल स्क्वायर बराबर में जीरो। ये स्क्वायर इधर चला जाएगा तो क्या बन जाएगा रूट, और जीरो से तो कोई मतलब नहीं, जीरो ही रह जाएगा। तो फाइनली हम लोग के पास ए माइनस टू बी जो है इसको उठा के उधर ले जाएंगे जब, तो इधर आके प्लस में हो जाएगा टू बी, ठीक है। अब इसको हम लोग अनुपात में अगर लिखना है तो अभी तुरंत हम लोगों ने देखा था कि अनुपात में लिखने के लिए क्या करते हैं, जब ए का लिखना है तो नंबर किसका लिखते हैं, बी का, और जब बी का लिखना है तो बी को छोड़ करके ए का, तो ए के साथ कुछ नहीं है तो क्या है दोस्तों वन है। तो ये दो अनुपात एक इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखिए बी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब इसी टाइप का ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, आप इसे प्रैक्टिस करें और इसका सही आंसर जो भी आता है उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए ए अनुपात बी बराबर दिया है छः अनुपात पाँच, ठीक है, जबकि सी अनुपात डी दे दिया है टू ए अनुपात फाइव बी। पूछा है हम लोगों से ए सी अनुपात बी डी क्या होगा। अब देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा दिया है तो कुछ करना नहीं, हम लोग को समझना है सिर्फ। क्या क्या मिला है, ए मिला हुआ है छः मान लेते हैं हम लोग, ठीक है, बी मान लेते हैं हम लोग के पास पाँच है, सी और डी निकालना है हम लोग को, निकाल लेते हैं खुद से, सी और डी जो है निकाल लेते हैं। कैसे निकलेगा सी, तो देखिए सी है जो टू ए, टू और ए के जगह कितना था छः था, छः, तो ये हो गया कितना बारह, ठीक है। अब डी कैसे निकलेगा, तो फाइव बी है, फाइव और बी के जगह कितना हम लोग के पास है पाँच है, तो ये पाँच हो गया कितना पच्चीस। ए बी सी डी सभी कुछ मिल गया। अब क्या करना था, देखिए ध्यान दीजिएगा, ए सी अनुपात बी डी ये करना है हम लोगों को। तो ए सी मतलब देखिए ए ये है और सी ये है, तो छः गुने बारह अनुपात बी है पाँच, जबकि डी है पच्चीस। क्या आएगा हम लोग के पास? देखिए छः को बारह से गुना करने पे दोस्तों आएगा बहत्तर और पाँच को पच्चीस से करने पे आएगा पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस। ये दोनों नंबर किसी से नहीं कटेगा, ठीक है। तो चलिए, और हम लोग का ऑप्शन भी ऐसा दिया हुआ है बहत्तर एक सौ पच्चीस, तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब ये प्रैक्टिस क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों के लिए उसी टाइप का। जब तक आप प्रैक्टिस क्वेश्चन देखिए दोस्तों नहीं कीजिएगा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, ठीक है। इसलिए आप देखते हैं यूट्यूब में ये मैं कराता हूँ जब भी, तो आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन जरूर देता हूँ ताकि आप करते जाइए और अपना कॉन्सेप्ट जो भी है वो क्लियर करते जाइए, ठीक है। दोस्तों अगर वीडियो आप लोग को पसंद आया, समझ में आया, आपके लायक है, तो अब आप इसको लाइक शेयर और कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप नए चैनल इसमें चैनल में नए हैं तो अब आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं इसी प्रकार के नए नए वीडियो पाने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।